जय जीवदानी। Beauty with Astrology की फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर हाजिर हूँ। ये साप्ताहिक राशि भविष्य तारीख 2 मई से लेकर तारीख 9 मई 2021 तक का है। इस सप्ताह में होने वाली घटनाओं का मैं आपको विवरण दूं इससे पहले आप सबसे निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होकर ऊपर बेल बटन आएगा, उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंच जाएंगी। तो आइए चलते हैं इस सप्ताह में होने वाली घटनाओं का विवरण भी जानें, ये भी जानें कि जिनको कंसल्टेंसी चाहिए वो मुझे WhatsApp पे WhatsApp करें, आपको WhatsApp नंबर दिया गया है और जो मैं राशिफल बताती हूँ वो लग्न के अनुसार है। तारीख दो को चंद्रमा धनु राशि में है दोपहर दो बज के पैंतालीस मिनट तक, मतलब कि ये घटना है कि पौने तीन बजे से चंद्रमा शनि के घर में शनि के साथ गोचर करेंगे लगभग चार तारीख तक, मतलब दो तारीख के दोपहर को पौने तीन बजे जाएंगे तो चार तारीख को रात को आठ बज के बयालीस मिनट पर उनकी मुक्ति होगी। तब तक ये दिन संभालने वाले हैं अपने कामकाज, अपने मूड स्विंग्स, अपनी तबीयत, किसी प्रकार की परेशानी, इन सब चीज़ों को लेकर। इसके लिए मैंने वीडियो दिया हुआ है दो दो के शनि चंद्र के साथ आए तो क्या परेशानी होती है, और उसका डिस्क्रिप्शन जो डिटेल्ड वीडियो है मैं पहले भी बोल चुकी हूँ और इस बार भी मैं आपसे बता दूंगी, लेकिन वो डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए। तीन तारीख को चंद्रमा मकर में ही रहेंगे, मासिक कालाष्टमी है इस दिन। चार तारीख को अच्छी घटना यह है कि शुक्र वृषभ में दोपहर एक बज के छब्बीस मिनट पर प्रवेश कर रहे हैं। अब पहले से ही बुध भी वृषभ में है और बुध एक तारीख को चले गए थे और अब चार तारीख को शुक्र भी जा रहे हैं, तो बुध और शुक्र का ये सहयोग बहुत अच्छा होगा। बहुत सारी जो घबराहट संसार में पेंडेमिक के कारण फैली है उसमें कमतरता आएगी और गले, नाक, कान, स्किन, किडनीज वगैरह से रिलेटेड काफ़ी परेशानियां सॉर्टेड होंगी। फिर सीधे सात तारीख को वरुथिनी एकादशी है, श्री वल्लभाचार्य जयंती है। आठ तारीख को रेड क्रॉस दिन है। नौ तारीख को प्रदोष है, मासिक प्रदोष, मासिक शिवरात्रि है। तो ये था इस सप्ताह में होने वाली घटनाओं का विवरण। अब हम जानें कि दो से लेके नौ तारीख तक क्या हलचल है मेष से लेके मीन राशि वालों का। मेष राशि, मेष राशि के लिए शुक्र का वृषभ में प्रवेश करना, परिवार से सामंजस्य, परिवार से खुशी, धन का लाभ, सिंगिंग, काउंसलिंग, कंसल्टेशन से रिलेटेड कोई काम करते हैं तो उसमें लाभ, आपको परिवार वालों से लाभ, आपको बोलने चलने के बिजनेस से लाभ, आपका जो धन आगमन वो व्यवसाय के थ्रू भी आ सकता है। अब इन दिनों जो मंगल ने सिचुएशन बनाई हुई है वो थोड़ी सी टेढ़ी खीर है, इसलिए आपको गणेश जी की आराधना शिद्दत से मंगलवार के दिन करनी चाहिए। और अगर मैं बात करूं सूर्य की तो वो उच्च का अभी भी स्थित है, माइंड उजागर है, सही डिसीजंस हो रहे हैं, बच्चों के साथ अच्छी जम रही है, उनकी उन्नति हो रही है, आपकी उन्नति हो रही है। पढ़ाई वगैरह के लिए जो सोचना है वो सोच सकते हैं, लेकिन अब पेंडेमिक में बहुत ही अजीब सी स्थिति है कि ऑनलाइन पढ़ाइयाँ हो रही हैं। अब ये शनि महाराज जो अकेले बैठे हैं अब मकर राशि में, इनको वेध लगेगा जब जाके मंगल आएंगे कर्क में, लेकिन तब तक आप सब सावधानियां बरतें और अपने कार्यों को करते रहें। घर में बैठे आपके कार्य बढ़ सकते हैं, आपके इंटरनेट बिजनेस, आपके जनता से रिलेटेड बिजनेस, लोहे लकड़ी पेट्रोल वगैरह से रिलेटेड बिजनेस कोई ऐसे हैं तो उसमें बढ़ोतरी हो सकती है। माइंड आपका सही रहेगा, सात्विक रहेगा, आध्यात्मिक रहेगा, धन लाभ हो सकता है कार्यों से। और आप आश्वस्त रहिए कि सब कुछ ठीक है, लेकिन तबीयत संभालना बहुत ज़रूरी है। अपनी कोई रसौली या पेट से रिलेटेड कोई सिस्ट वगैरह हो तो उसका ज़रूर इलाज कराएं। वृषभ राशि, लग्न में आ चुके थे बुध और अब आ जाएंगे शुक्र। अचानक से कॉन्फिडेंस गेन, पर्सनालिटी सुंदर और आकर्षक होने के कारण मीडिया से रिलेटेड बहुत सारे काम आपके बनते नजर आते हैं मुझे। आप क्या कर सकते हैं, आप अपना फ़ोटो शूट या अपनी ऑडिशंस वगैरह ऑनलाइन दे सकते हैं, जिससे आपका काम बन जाएगा और आप बेहतर सोच पाएंगे अपने लोन्स वगैरह लेने के दिशा में भी। आप बेहतर सोच पाएंगे अपने बैंकिंग रिलेटेड व्यवहार से रिलेटेड, और आप सोच पाएंगे अपने विरोधियों से जो आपको तकलीफ थी उनमें थोड़ी शांति आएगी। अब आप जाके अपने दिमाग से सही डिसीजंस ले रहे हैं। बहुत आप पैसों के लिए परेशान थे, आप बहुत सोच रहे थे कि क्या होगा आगे चल के, तो अब अध्ययन पढ़ाई वगैरह से रिलेटेड जितनी परेशानियां थी वो ख़त्म होंगी। आप एक बेहतर स्थिति में आएंगे जब आप अपने भाग्य से रिलेटेड जितनी परेशानियां, मतलब कि जो काम ऑफर हो रहे थे वो अब सुचारू रूप से होना शुरू हो जाएंगे। आपके वैवाहिक जीवन में जो कलह क्लेश है उससे बचिए और रिलेशनशिप आधे अधूरे ना रहें, इसका ध्यान भी रखिए। हालांकि उच्च कोटि के रिलेशनशिप हो सकते हैं आपके, लेकिन वैवाहिक जीवन में परिणित होने के लिए आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा। और आते कुछ दिनों में जब सूर्य शुक्र और बुध के साथ एंटर कर जाएगा तब और सावधान रहना पड़ेगा। अभी आपके सात्विक, धार्मिक, आध्यात्मिक कार्यों से रिलेटेड कुछ काम आप कर रहे हैं तो आपके काम जो हैं वो अच्छे तरह पार पड़ जाएंगे और गुरु की दृष्टि के कारण आपकी तबीयत वगैरह भी जो है वो ठीक रहेगी।
आपके बहुत सारे ऐसे काम जो मामा पक्ष से जुड़े हुए थे वो भी हो जाएंगे। तो धन लाभ की भी उम्मीद कीजिए अपने बुद्धि चातुर्य से, और साथ साथ बच्चों से भी उम्मीद कीजिए कि वो आगे बढ़ेंगे। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए अब आपके लग्न में बैठा मंगल बहुत परेशान कर चुका है आपको, डर के छाया में आपको आगे लेके चल रहा है और आपको हर तरह की परेशानी, आपको विरोधियों से सावधान रहने को कहता है। आप ये भी याद रखें कि अब जो शुक्र और बुध द्वादश में आएंगे तो आपको कोई प्रेम संबंध हो सकता है जिसमें आपको थोड़ी राहत मिले, या आप कर सकते हैं कोई ऐसा काम जो विदेश रिलेटेड हो। आप खर्चे भी ऐसे करेंगे जिसमें आपको आनंद हो, या आपको बिजनेस बढ़ाना हो, या आपको रेनोवेशन करनी हो, या आप अपने लिए कोई खर्चा करें तो आपकी पर्सनालिटी वगैरह में निखार आ जाए। आपकी जो ढैया चल रही है ना शनि की, उसकी वजह से आप काफ़ी परेशान तो हैं, लेकिन याद रखिए अष्टम का शनि आपकी जान को खतरा नहीं देता, इसलिए आश्वस्त रहिए। आपके अभी गुरु के कारण जो नाम और कीर्ति फैलना यश शुरू हुआ है उसको कैश कीजिए, और जितने काम मिल रहे हैं सबको हाँ बोलिए, किसी को ना मत बोलिए। बच्चों के साथ बना के रखिए, सामंजस्य रखिए। अगर किसी भी प्रकार की कोई मतभेद होते हैं तो स्पेस बना के रखिए। अभी फिलहाल धन लाभ होने की पूरी संभावनाएं हैं। कोर्ट केसेस वगैरह से रिलेटेड भी बातों में रिलीफ मिल सकता है, और आप कर सकते हैं कोई पैतृक संपत्ति से रिलेटेड चीज़ों का जो डिस्कशंस है उसका एंड। कर्क राशि, आपके लिए चंद्रमा की जो मूवमेंट है वो थोड़ी सी आपसे कहती है कि सजग रहिए। आपके विवाहित जीवन में कलह क्लेश न हो इसका ध्यान रखिए। आपकी अपनी तबीयत ठीक रहे, आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस ना हो इसका ध्यान रखिए। और साथ में आप अपनी आ, कहते हैं ना पानी पीजिए, शिव जी के जाप करिए और त्र्यंबकम यजामहे के जाप करिए। इन सब चीज़ों से दो से तीन दिन आपको राहत मिलेगी। बुध और शुक्र के आपके लाभ में प्रवेश कर जाने से आपको काफ़ी फर्क पड़ेगा अपने परिवार से रिलेटेड राहतों में, और आपको फ़र्क पड़ेगा खर्चों में। हालांकि पैतृक संपत्ति से रिलेटेड चीज़ों में खर्च कर सकते हैं आप, लेकिन एक अच्छी स्थिति है, स्थिति खराब नहीं है। अगर आपने कुछ बहुत ज़्यादा उत्साह दिखाया किसी काम में तो एक्सपेक्ट कीजिए कि आपको पैसा आएगा। और इन दिनों उच्च का सूर्य भी आपको अच्छी अच्छी योजनाएं सुझा रहा है। आगे बढ़िए और काम कीजिए। प्रेम संबंध में खटास है और स्पेस देना ज़रूरी है इन दिनों। झगड़ालू मत बनिए, नहीं तो आपके लोगों के साथ संबंध खराब होंगे और विदेश में जाने का अभी विचार छोड़ दीजिए। सिंह राशि, आपके लिए आपके लग्न का स्वामी जो है उच्च का होकर भाग्य में बैठा, बहुत अच्छी स्थिति है। आप इस स्थिति को कैश करिए और ये दो तीन दिन जो शनि के साथ चंद्रमा आएंगे ना, इसमें अंधाधुंध खर्चे ना करके प्रेम संबंधों को बचा के और विदेश रिलेटेड कामों में दो तीन दिन ढील दे के ये टाइम को काट लीजिए। अभी फ़िलहाल आपके जो सप्तम भाव में गुरु बैठे वो आपकी शादी के भी योग देते हैं और आप अपने व्यावसायिक पार्टनर के साथ भी आगे बढ़ सकते हैं। आप अपने किसी भी प्रकार के व्यवसाय को जन में लाने के लिए, पब्लिक में लाने के लिए भी आगे बढ़ सकते हैं। आपको गुरु की दृष्टि के कारण धन लाभ भी हो सकता है, सात्विक धन लाभ हो सकता है, लेकिन जब तक मंगल वहां से नहीं हटेंगे आपको वो चैन से धन लाभ नहीं होने दे रहे। अब जो है थोड़ी बहुत कार्य की वजह से स्थितियां बनती हैं कि धन लाभ होगा, तो अपने आप को आश्वस्त रखिए कि आपके माइंड का स्वामी जो है गुरु, वो काफ़ी प्रबल स्थिति में है, इसलिए आपके डिसीजंस वगैरह से घबराइए नहीं। आप जो डिसीजन ले रहे हैं वो सही ले रहे हैं। बच्चों के साथ आपका सामंजस्य है। किसी भी प्रकार के अध्ययन, पढ़ाई और अपनी पढ़ाई के लिए भी आप आगे बढ़ सकते हैं। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए अब ये शुरुआत के जो दो से तीन दिन हैं, माइंड को बेचैन ना करना, पैसों के लिए, बड़े भाई बहनों से संबंधों के लिए, पैतृक संपत्ति के लिए या और किसी प्रकार की आ, कहते हैं ना कोर्ट केसेस वगैरह से रिलेटेड परेशानियां, कोई ऐसी परेशानी जिसमें पैसा बहुत इन्वॉल्व हो, तो अभी दो तीन दिन परेशान ना हो। और साथ में ही तबीयत का भी ध्यान रखें, मेंटल स्थिति का ध्यान रखें। हो सके तो महामृत्युंजय के जाप कीजिए और ये इनके इन प्रकार अपना टाइम काटिए। हालांकि आपके जो काम भी स्थगित हुए हैं ना इन दिनों मंगल की वजह से, तो आपको गणेश जी की आराधना बुधवार को करनी चाहिए, गंग गणपति नमः के जाप करने चाहिए, वक्रतुंड महाकाय के जाप करने चाहिए। काफ़ी स्थितियां कंट्रोल में आएंगी। आपके बुध और शुक्र के स्थानांतरण से आपके भाग्योदयकारी संदेश से भी आएंगे। धन लाभ छिटपुट कम से कम शुरू होगा और आप जान पाएंगे कि आपको बिजनेस में क्या करना है, तो आपका बिजनेस बढ़ेगा। माता की तबीयत का ध्यान रखिए, वो आपको पूर्ण सहयोग देंगी। घर में सुख सुविधा के लिए थोड़ा सा आपको प्रयास ज़्यादा करने पड़ेंगे और विदेश रिलेटेड कामों को फिलहाल इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। मतलब पता चलेगा आपको कि अभी तो बहुत फ़ायदा नज़र आ रहा है, लेकिन पंद्रह दिन बाद नुकसान ना हो। तुला राशि, तुला राशि के लिए सन्मुख बैठे थे शुक्र बुध, अब अष्टम में जा रहे हैं। तो अष्टम में जा रहे हैं तो थोड़े से अपने आप में ये समझ लीजिए सावध रहने की बात है। हालांकि बुरे नहीं हैं, आपको बहुत सारा काम के लिए इन्वेस्टमेंट करने की सूझेगी, आपको सूझेगा कि अपनी तबीयत कैसी ठीक करनी है, उस पर स्पेंड कर दो। तो बहुत सारा एक्सपेंडिचर के बारे में कम सोचिए और कमाने के विषय में ज़्यादा सोचिए। व्यवसायिक पार्टनर के साथ बना के रखिए, अपने वैवाहिक जीवन के साथ बना के रखिए, घर की सुव्यवस्थाएं बना के रखिए, क्योंकि ढैया चल रही है और आपकी माता से आपका जो सामंजस्य है वो बना के रखिए। आपके इन दिनों शादी के भी योग बने हुए हैं, तो समय रहते शादी भी कर लीजिएगा और आपके बच्चों से भी आपके संबंध अच्छे हैं इन दिनों और आप आगे बढ़ सकते हैं उनके अध्ययन, उनकी पढ़ाइयाँ वगैरह, अपनी पढ़ाइयाँ, अपने एडमिशन्स, अपनी चीज़ें, इन सब चीज़ों के लिए। फ़िलहाल आप अपने कार्य की ओर ध्यान दीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको कार्यों में अपना जोर लगाना पड़ रहा है और मंगल महाराज जब हट जाएंगे ना, तब जाकर ये स्थिति जो है वो बेहतर हो जाएगी। अब इस समय आपको विवाहित जीवन और व्यावसायिक पार्टनर से जो सपोर्ट है उसको लीजिए साथ में और काम में बढ़िए आगे, धन लाभ आपको होता रहेगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी मंगल अष्टम में जाकर बुध को भी डिस्टर्ब करता है, खुद को भी। आप एक मंगलिक सा व्यवहार करते हैं, विवाहित जीवन में कलह क्लेश तो है लेकिन उससे बढ़ाए ना, व्यवसायिक पार्टनर के साथ बना के रखें और कोई गलत डिसीजंस ना लें। अपनी तबीयत, नाक, कान, गला, त्वचा, फेफड़े, इन सब चीज़ों को ठीक रखने के लिए गणेश जी की आराधना ज़रूर करें। काम के लिए तो अभी आपने उत्साह दिखाया था और बहुत ज़्यादा काम बढ़ाने की आपने कोशिश भी की और बीच-बीच में स्थगित हो रहा है, ये बात है क्योंकि लॉकडाउन वगैरह है, लेकिन आपको विदेश से रिलेटेड जितने काम और आपके व्यावसायिक पार्टनर से जो सपोर्ट चाहिए था वो अब मिलना शुरू हो जाएगा। आपके सरकारी दरबारी काम भी बनेंगे और आपको घर वालों से जो माँ से सपोर्ट चाहिए था वो भी मिलेगा। वाहन वगैरह खरीद सकते हैं आप और इन दिनों आप घर की रेनोवेशन वगैरह भी करें या प्रॉपर्टी खरीदने की सोचें, घर खरीदने की सोचें तो खरीद सकते हैं। बच्चों की स्थितियां ऐसी हैं कि वो आपके साथ खुश हैं, लेकिन बच्चों को ज़्यादा पढ़ाइयाँ और खेल कूद न मिलने के कारण उनकी मेंटली व्यवस्था जो है आपको बनानी पड़ेगी। धनु राशि, धनु राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी गुरु जो है वो अब काफ़ी स्वस्थ हैं, आपके डिसीजन सही, आपके उत्साह बढ़े हुए हैं, आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं अपना काम बढ़ाने के लिए, लेकिन कहीं पर आपके डिसीजंस जो गलत होते हैं ना उससे बात नहीं होती। अभी सूर्य 15 मई तक जो है ना आपका मेष में, तब तक आप फटाफट अपने कामों को यस बोलिए। अभी शुक्र बुध भी सपोर्ट करेगा, लेकिन बैंकिंग रिलेटेड व्यवहारों में, लोन्स वगैरह में, मामा पक्ष से कार्यों के लिए थोड़ा सा अभी भी अरोड़ा रहेगा। व्यवसायिक पार्टनर के साथ अभी थोड़ी सी अनबन रहेगी और विवाहित जीवन में भी थोड़ा सा कलह क्लेश रहेगा। आपको इन सब चीज़ों से थोड़ा परेशानी दूर हो सकती है अगर आप हनुमान जी की या गणेश जी की आराधना करें। प्रेम संबंध आपके अगर टूटे हैं तो स्पेस तो बनाइए, लेकिन साथ साथ आप ऐसी स्थिति लाकर खड़ी करिए जिसमें आपको मानसिक बेचैनी ना हो। मकर राशि, मकर राशि के लिए आपके लग्न में बैठा शनि आपको लगातार स्ट्रांग बना के काम करवा रहा है। आपके परिवार से सपोर्ट है, आपको जो फिलहाल विरोधियों से परेशानी है उसका सोचिए, जो आपको इन दिनों जो शनि के साथ चंद्रमा आएगा लग्न में उस विषय में सोचिए, क्योंकि अभी ये दो से ढाई दिन आपको विवाहित जीवन के साथी की भी तबीयत संभालनी पड़ेगी, व्यावसायिक पार्टनर की भी संभालनी पड़ेगी और अपनी भी संभालनी पड़ेगी। तो अपना खाना पीना ठीक कर लीजिए, घर में ही सही एक्सरसाइज कीजिए, योग कीजिए, प्रैक्टिकल रहने से कोई परेशानी नहीं आती है। महामृत्युंजय के जाप कीजिए और अपने परिवार का सपोर्ट लीजिए। अभी मेंटली आपके डिसीजंस अच्छे होंगे और एक मानसिक स्थिति दो से तीन दिन चंद्रमा जाने के बाद आपकी बेहतर हो जाएगी। आप अपने विषय में सोच पाएंगे, बच्चों के विषय में सोचेंगे, आपके बच्चों की उन्नति होगी, आपकी उन्नति होगी और आप आनंद छाएगा आपके दिमाग पे, जो कि एक बहुत अच्छी स्थिति है। धन लाभ की अगर बात करूं तो फिलहाल अवरुद्ध है, लेकिन छिटपुट धन की प्राप्ति होती ही रहेगी, उसके विषय में चिंता ना करें। कुंभ राशि, लग्न में बैठा गुरु शादी की योजनाएं बनाता है और आपको लॉकडाउन तो अब पता नहीं कितना दिन चलेगा ये पेंडेमिक, मैं भी इसके विषय में प्रेडिक्शन नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये वैश्विक तर्क की कुंडली देखी जाएगी। और आप याद रखें कि अगर लॉकडाउन में भी आपके जैसे भी शादी ब्याह होता है तो कीजिए। इन दिनों आपके बहुत ज़्यादा योग बने हुए हैं शादी के और आपको उत्तम चयन हो जाएगा वर वधू का। हालांकि मानसिक स्थिति ठीक नहीं और उसके लिए आप कर सकते हैं श्री कृष्ण की आराधना और अपनी बेचैनी को कंट्रोल में ला सकते हैं। तबीयत को कंट्रोल में अब बुध तो लाएगा, लेकिन चतुर्थ में बुध बहुत सारा अच्छा असर मज़ा नहीं देता है, मतलब अच्छा तो है लेकिन बहुत सारा मज़ा नहीं देता है। और वो मज़ा आने के लिए आपको अभी थोड़ा रुकना पड़ेगा और 10 से 15 दिन बाद वो मज़ा भी आएगा। फिलहाल अभी कर्जे मत लीजिए, कर्जे मत दीजिए। 2 से 3 दिन तबीयत को संभालिएगा जब शनि चंद्रमा के साथ आएगा। और आपके प्रेम संबंधों में अगर आपकी अनबन है तो स्पेस दीजिएगा, रेस्ट कीजिएगा और खर्चे कम कीजिएगा। मीन राशि, मीन राशि के लिए आपके लग्न भाव का स्वामी द्वादश है। तबीयत को विशेष रूप से संभालना जरूरी होगा। आपके लिए धन प्राप्ति के योग घर बैठे भी हैं इन दिनों और पराक्रम उत्साह भी बढ़ेगा। आपने जो बहुत सारे अवरोध घर में देखे थे वो अभी रहेंगे फिलहाल और आपको घर परिवार और इनसे जुदाई या इनके साथ अनबन ये सब सहना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल ये आ, मैं कहूँ प्रॉपर्टी आपको लेनी है, कुछ भी लेना है तो थोड़ा रुक जाइए। व्यावसायिक पार्टनर के साथ आपकी बनेगी और अब जाकर आप कुछ और सोच पाएंगे व्यवसाय बढ़ाने के लिए, पब्लिक इमेज अच्छी करने के लिए, और आप सोच पाएंगे अपने वैवाहिक जीवन में कैसे सुधारना हो।
जो आपकी जुदाई विदाई थी या जो आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी थी वो अब थोड़ी समाप्त होने जा रही है। काम आपके आधे अधूरे हैं, लेकिन ईश्वर की कृपा से आपको कहीं ना कहीं से धन लाभ होता आ रहा है। बच्चों के साथ अनबन ना करना, इन दो से तीन दिनों में अपने पैसे संभालना, पैतृक संपत्ति से रिलेटेड बेचैनी ना करना और अपना कोर्ट केसेस वगैरह के लिए भी सजग रहना आपके लिए जब चंद्रमा शनि के साथ आएगा तो ज़रूरी रहेगा। मैं kaamini khanna बता रही थी मेष से लेकर मीन राशि तक का राशि भविष्य। फिर मिलेंगे इसी तरह साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार। Beauty with Astrology का नारा है, पौधे लगाइए, व्यवसाय बढ़ाइए, पर्यावरण की स्थिति अच्छा करिए और पॉल्यूशन घटाइए, बुध की स्थिति कुंडली में अच्छी हो जाएगी। और साथ साथ अपने माता पिता, सास ससुर और वृद्धों की सेवा कीजिए, शनि राहु केतु की शांति अपने आप हो जाएगी। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।